हेलो एवरीवन, तो आज हम 15 मई 2022 के the Hindu को डिस्कस करेंगे दोस्तों। आइए स्टार्ट करते हैं आज का Editorial Discussion. अगर अभी तक आपने चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर नहीं किया है दोस्तों तो कर लीजिए, और साथ ही Telegram ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए, इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी दोस्तों। हमेशा की तरह दोस्तों हम एक क्वेश्चन डिस्कस करते हैं प्रीवियस ईयर, और इसी से रिलेटेड दोस्तों हमारे the Hindu में आर्टिकल्स भी आ जाता है। तो आज का जो क्वेश्चन है दोस्तों, आपको बताना है कि which one of the following is not the most likely measure the government and the RBI to take to stop slide of Indian rupee। यानी आपको बताना है कि इन चार ऑप्शन में से ऐसा कौन सा ऑप्शन है कि जिसको क्या है not most not the most likely to measure, यानी जिसको मेजर नहीं किया जाता है। हमारा जो इंडियन रूपी हो गया इसको जब ये स्लाइड करता है दोस्तों तब यानी हमारा रूपी क्या है डाउन होता है, गिरता है दोस्तों। तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा ऐसा इंग्रेडिएंट है जिसका यूज हम नहीं करते हैं। तो ये चार ऑप्शन है दोस्तों, इनमें से आपको राइट आंसर बताना है। इसका राइट आंसर दोस्तों आपको वीडियो के एंड में मिलेगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का Editorial Discussion. दोस्तों आज एडिटोरियल्स नहीं मिलते दोस्तों, इसलिए हम जो आर्टिकल्स हैं दोस्तों उन्हीं को डिस्कस करेंगे दोस्तों। अभी हमें क्या देखने को मिलने वाला है न्यूज़ में दोस्तों है त्रिपुरा राष्ट्र राज्य दोस्तों। त्रिपुरा में क्या होने वाला है, वहाँ के जो चीफ मिनिस्टर थे दोस्तों अब उनको रिप्लेस कर रहे हैं कौन, मानिक शाह दोस्तों। पहले कौन थे दोस्तों, विप्लव थे। विप्लव को आप कौन रिप्लेस करने वाले हैं, मानिक शाह दोस्तों। इस तरीके की जो पॉलिटिकल हमें देखने को मिलती है दोस्तों, हमें यू उत्तराखंड में भी देखने को मिली, जिस तरीके से कर्नाटक में भी देखने को मिलती है, झारखंड में भी, तो वैसे ही सिचुएशन अब हमें देखने को मिल रही है कहाँ, त्रिपुरा में भी। वहाँ पर जो चीफ मिनिस्टर हैं वो रिप्लेस हो रहे हैं, अब मानिक शाह रिप्लेस करने वाले हैं कि नहीं विप्लव को दोस्तों। तो ये न्यूज में है दोस्तों बेसिकली। वहीं दोस्तों जो अगला आर्टिकल है इसमें क्या बात हो रही है दोस्तों, अभी हमारा जैसा कि आप सभी को पता है कि जो हमारे सीडीएस थे दोस्तों, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ थे दोस्तों बिपिन रावत, इनका हेलीकॉप्टर क्रैश हो गया था दोस्तों। इस हेलीकॉप्टर क्रैश में इन, इनकी क्या हो गई थी, डेथ हो गई थी दोस्तों। तो तब से क्या है जो सीडीएस की जो पोस्ट है दोस्तों ये क्या है अभी खाली पड़ी हुई दोस्तों। इसके पीछे का रीज़न क्या है, इसका पीछे का रीज़न ये है दोस्तों कि गवर्नमेंट क्या कर रही है, सोच रही दोस्तों, गवर्नमेंट सोच रही कि जो पोस्ट है दोस्तों इसको लेकर क्या क्या इसमें कमियां हैं दोस्तों, और कौन कौन सी और भी इसमें जो है खामियां हैं उनको पूरा किया जा सकता है। साथ ही इसके साथ और कौन सी जो है सपोर्ट के लिए कौन कौन से मेंबर रखे जाए, तो इसको लेकर क्या है गवर्नमेंट सोच रही है। तो इसलिए अभी क्या है हमें देखने को मिल रही है जो सीडीएस की पोस्ट है इसको अभी तक फिल नहीं किया गया जब से जो बिपिन रावत जी की मौत हुई है दोस्तों, दस तब से लेकर अभी तक दोस्तों ये खाली पड़ी हुई है पोस्ट। वहीं दोस्तों एक अच्छी खबर है दोस्तों इंडिया के लिए, वहीं बुरी खबर है दोस्तों वर्ल्ड के लिए। क्या है इंडियन गवर्नमेंट ने बैन कर दिया है एक्सपोर्ट वीट का, या गेहूं का जो एक्सपोर्ट है इसको बैन कर दिया है। वहीं अगर हम देखें कुछ दिन पहले इंडिया क्या है यूएसए हो गया, ग्लोबल यानी वर्ल्ड से पूछ रहा था कि हमें एक्सपोर्ट को बढ़ाना है, अपने वीट को एक्सपोर्ट को बढ़ाना है, लेकिन अब सडनली क्या किया है इंडिया ने जो एक्सपोर्ट है उसको क्या कर दिया है, बैन कर दिया है। तो इसके पीछे का कारण क्या रहा दोस्तों, तो वो जान लेते हैं। आ, सबसे पहले हम जान लेते हैं कि यूनियन गवर्नमेंट ने बैन कर दिया है export of wheat immediate effect के साथ। और ये क्यों किया है, इसके पीछे का रीज़न है ये है दोस्तों बेसिकली कि सडन स्पाइक हमें देखने को मिला है। जो ग्लोबल प्राइसेस हुए वीट के बहुत ही रैपिडली हमें बढ़ रहा है दोस्तों, खासकर जो आटा महंगा हो रहा है, गेहूँ महंगा हो रहा है। तो इसको लेकर इंडिया ने जो बैन किया है वीट का जो एक्सपोर्ट था वो। और अगर हम वहीं देखें तो दो दिन पहले हमने जो अपने डेलीगेशन भी भेजे थे दोस्तों कि एक्सप्लोर करें पॉसिबिलिटीज़ के हम कहाँ कहाँ एक्सपोर्ट कर सकते हैं अपना जो वीट है उसको, तो हमने डेलीगेशन भी सेंड किए थे। लेकिन अभी हमने जो हमें देखने को मिली अनसर्टिनिटीज़ वर्ल्ड में कि बहुत सारे देश हैं, जैसे अगर हम बात करें आ, जो रसिया हो गया, कजाकिस्तान हो गया, अर्जेंटीना हो, बल्गारिया हो गया, हंगरी, तुर्की, इन सभी ने क्या है एक्सपोर्ट को बैन कर रखा है। तो इंडिया ने अभी यही स्टेप अपनाया है दोस्तों। वहीं अगर हम देखें जो अनसर्टेनिटी है यानी जो शॉर्टेज देखने को मिल रही है ऑल ओवर वर्ल्ड में गेहूं की, वो उसके पीछे का रीज़न क्या है, उसके पीछे का बेसिक रीज़न है कि जो एग्रीकल्चर है, एग्रीकल्चर मार्केट है वो डिस्टेबलाइज हो गया है। उसके पीछे का कारण क्या है, रसिया का इन्वेजन यूक्रेन पर। तो इसकी वजह से क्या है, क्योंकि अगर हम देखें यूरोप में जो ज़्यादातर जो होती हैं गेहूं का एक्सपोर्ट होता है वो कहाँ से होता है, वो होता है दोस्तों रसिया से और साथ ही यूक्रेन से भी होता है बहुत सारा एक्सपोर्ट यू गेहूं का। तो वो क्या ठप पड़ा हुआ है, तो इसकी वजह से शॉर्टेज देखने को मिल रही है ऑल ओवर वर्ल्ड में। लेकिन इंडिया के लिए टेंशन नहीं है, इंडिया ने प्रिकॉशनरी मेजर लिया है, यानी इंडिया में अभी भी गेहूं की शॉर्टेज नहीं है। लेकिन अगर हम देखें पिछले पाँच सालों में हमारा जो स्टॉक है ये लोएस्ट देखने को मिल रहा है दोस्तों। तो ऐसा नहीं है कि इंडिया में अभी शॉर्टेज देखने को मिल रही है, लेकिन गवर्नमेंट का ये बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है ताकि हमारे इंडिया में भी क्या है और शॉर्टेज ना हो जाए, तो इसलिए हमने पहले से ही प्रिकॉशनरी मेजर लिया है। तो ये इस वजह से दोस्तों। भाई अगर हम देखें ऑल ओवर वर्ल्ड में अगर हम देखें तो वर्ल्ड में जो वीट के एक्सपोर्ट करते हैं उसमें अगर हम देखें तो रसिया भी करता है, यूक्रेन भी करता है। रसिया क्या है, वर्ल्ड का लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है वीट का, कितना इंटरनेशनल मार्केट में अठारह परसेंट क्या करता है, वीट को एक्सपोर्ट करता है। वहीं अगर हम देखें दो हज़ार उन्नीस में जो रसिया यूक्रेन क्या है जो एक्सपोर्ट करते थे कितना आ, पच्चीस परसेंट से ज़्यादा वीट का जो ये दोनों मिलकर क्या करते थे, एक्सपोर्ट करते थे वीट का। टॉप फाइव कंट्री अगर हम देखें ऑल ओवर वर्ल्ड में तो जो highest dollar value worth of wheat including तो रसिया देखने को मिलता है, यूनाइटेड स्टेट हो गया, कनाडा हो गया दोस्तों, फ्रांस हो गया और यूक्रेन दोस्तों। और इन दोनों स्टेट में क्या चल रहा अभी, वॉर चल रही, तो ये सिचुएशन और ज़्यादा ख़राब हो रही है। वहीं अगर हम देखें सबसे ज़्यादा दुनिया भर में कौन खरीदता है दोस्तों गेहूं, तो वो खरीदता है इजिप्ट दोस्तों, मिस्र सबसे ज़्यादा गेहूं खरीदता है। फिर अगर हम देखें टर्की क्या है, big spender on Russia Ukraine wheat, यानी सब अगर हम देखें टर्की ज़्यादातर किससे खरीदता है दोस्तों, रसिया से खरीदता था, यूक्रेन से। 74% जो इम्पोर्ट है इन्हीं दो कंट्री से आता था दोस्तों अगर हम देखें 2019 तक। और वहीं अगर हम इंडिया देखें, इंडिया क्या है वर्ल्ड में क्या है लार्जेस्ट, सेकेंड लार्जेस्ट क्या है प्रोड्यूसर है गेहूं का। पहले नंबर पर दोस्तों कौन है आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। वहीं अगर हम देखें दूसरे नंबर पर है कौन, इंडिया दोस्तों प्रोड्यूस करता है गेहूं दोस्तों। तो आई होप दोस्तों आप इसको क्लियर समझ चुके होंगे दोस्तों इस आर्टिकल को, इसमें यही बात की गई थी। वहीं अगर हम देखें इंडिया दोस्तों, अगर हम देखें ज़्यादातर किससे बांग्लादेश को दोस्तों अपना जो प्रोडक्शन है दोस्तों उसका बहुत बड़ा चंक दोस्तों बांग्लादेश को क्या करता है, एक्सपोर्ट करता है दोस्तों। नियरली अगर हम देखें तो फिफ्टी परसेंट कहाँ हमारा एक्सपोर्ट होता है दोस्तों बांग्लादेश में देखने को मिलता है। वहीं दोस्तों ये वाला आर्टिकल न्यूज़ में क्यों है दोस्तों, अभी हमें क्या देखने को मिल रहा है कि हमारा जो रुपी है दोस्तों डॉलर के कंपेयर में क्या है, इसके प्राइसेस डाउन हो रहे हैं, यानी डॉलर मजबूत हो रहा है और रुपी हमारा क्या हो रहा है दोस्तों, डेप्रिशिएट हो रहा है। तो इसका इफेक्ट क्या होगा हमारे ओवरऑल इकोनॉमी पर और इसके इम्पैक्ट क्या होते हैं, इन सभी को दोस्तों हमने जानने वाले हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस एडिटोरियल में। बेसिकली यही बात की गई है। और साथ ही आपके लिए एक मेंस का क्वेश्चन भी है दोस्तों, जिसको आपको प्रैक्टिस क्वेश्चन इसका आंसर लिखने की कोशिश करनी है कि अगर falling the value of rupee will lead the several problem, यानी जो रुपये की वैल्यू गिरती है तो उससे कुछ समस्याएं पैदा होती हैं भारतीय इकोनॉमी में। अब आपको एग्जामाइन करनी है कि वो कौन सी प्रॉब्लम है, एग्जामाइन द कॉज यानी कारण बताने हैं उन प्रॉब्लम की, और साथ ही आपको बताने हैं कि सजेशन स्टेप्स बताने हैं कि कैसे हम डील कर सकते हैं इन चैलेंजेस से। तो ये पूरा क्वेश्चन है दोस्तों, इसको आपको लिखने की कोशिश करनी है ढाई सौ शब्दों में। इसका अगर हम देखें आप कहाँ लिख के भेज सकते हैं, आप Telegram ग्रुप में भी पोस्ट कर सकते हैं, मैं आपका रिव्यू करूँगा आंसर, और साथ ही आप भेज सकते हैं कमेंट में भी दोस्तों इसका आंसर आप भेज सकते हैं। वहीं आते हैं, सबसे पहले हम जान लेते हैं कि डेप्रीशिएशन क्या होता है। डेप्रीसिएशन का मतलब होता है ये कि fall in the value of currency, यानी इंटरनेशनल मार्केट में क्या है, जो हमारी करेंसी है वो डॉलर के साथ क्या है, सिंक है। यानी अगर डिमांड और सप्लाई बेसिकली काम करती है, अगर डॉलर की डिमांड बढ़ती है तो हमारी क्या है, रुपए की वैल्यू कम हो जाती है। तो बेसिकली अगर हम देखें और डेप्रिसिएशन का मतलब होता है, करेंसी डेप्रिसिएशन का मतलब होता है कि रुपए की वैल्यू हम मान लेते हैं कि कम हो जाए, किसके कंपेयर में, जो फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट हो गई, यानी हम डॉलर मान लेते हैं डॉलर के कंपेयर में, तो इसे हम बोलते हैं क्या, depreciation. Rupee depreciation means become less value with respect to dollar, यानी डॉलर के कंपेयर में क्या हो जाए, रुपये की वैल्यू कम हो जाए, तो इसे हम रुपी डेप्रिसिएशन कहते हैं। भाई अगर हम देखें दोस्तों एग्जांपल के लिए आप मान लें कि एक डॉलर है अभी कितने, सत्तर रुपये का। भाई अगर हम देखें एक डॉलर हो जाता है सतहत्तर रुपये का, तो इसका मतलब क्या है, हमारी जो रिलेटिव वैल्यू है डॉलर के साथ ये क्या हो चुकी है, घट चुकी है। यानी अब हमें एक डॉलर परचेज करने के लिए कितने ज़्यादा रुपये खर्च करने होंगे, तो इसे हम क्या बोलेंगे, डेप्रिसिएशन। और इससे होगा क्या, हमारे रुपये की जो परचेसिंग पावर है डॉलर के कंपेयर में कम होती जाती है। तो ये तो हमने जाना डेप्रिसिएशन। अब इसका इम्पैक्ट क्या होता है दोस्तों, अगर हम इम्पैक्ट की बात करें इंडियन रुपी पर, इसका इम्पैक्ट क्या होता है डेप्रिसिएशन का, तो ये दोस्तों डबल एज स्वार्ड है, यानी दो धारी तलवार की तरह है दोस्तों डेप्रिसिएशन अगर होता है रुपी का। वो कैसे, अगर हम देखें पॉजिटिव इम्पैक्ट की बात करें तो रुपी अगर वीक होता है दोस्तों, थ्योरेटिकली अगर हम देखें तो बूस्ट होता है हमारा एक्सपोर्ट, तो रूपी डेप्रिशिएट यानी एक्सपोर्ट क्या होगा, बढ़ता है। क्यों? क्योंकि जो हमारी रुपये की वैल्यू कम हो रही तो चीज़ें प्रोडक्ट क्या होंगी, सस्ती हो जाती हैं, यानी परचेसिंग पावर डॉलर से अगर कोई ख़रीदा है तो उसका ज़्यादा हो जाता है, तो हमारी चीज़ आसानी से ख़रीद लेगा, तो इससे एक्सपोर्ट बढ़ता है। अगर अगर हम बट अगर देखें एनवायरनमेंट ऑफ अनसर्टेनिटी में अगर देखें वीक होता है हमारा ग्लोबल अगर डिमांड, तो क्या है, fall in the external value rupee not और ट्रांसलेट इनटू हायर एक्सपोर्ट। यानी अगर अनसर्टेनिटी बनती है, जैसे अभी हमें देखने को मिल रही है रशियन वॉर की वजह से, तो क्या हो रहा है, इससे अगर हमारा रुपये डेप्रिशिएट होता है तो इसका मतलब ये नहीं कि हमारा एक्सपोर्ट बढ़ेंगे, इससे नुकसान होता है दोस्तों, तो ये देखने को मिलता है। और नेगेटिव इम्पैक्ट की बात करें तो pose risk respect to import inflation, इसका मतलब क्या है दोस्तों, इसका मतलब ये है कि दोस्तों कि जो इंटरेस्ट रेट है दोस्तों रिकॉर्ड लो ऑफ लॉन्गर, और साथ ही अगर हम देखें two third of the domestic oil क्या है, हम बाहर से इंपोर्ट करते हैं। इसका मतलब ये है दोस्तों कि अगर हम बाहर से चीज़ें परचेस करते हैं दोस्तों, तब हमें क्या होगा, ज़्यादा पैसे खर्च करने होंगे, ज़्यादा पैसे खर्च होंगे दोस्तों तो क्या होगा, अल्टीमेटली क्या होगा, इन्फ्लेशन भी दोस्तों इंक्रीज हो सकती है दोस्तों। तो India also one of the क्या है टॉप इंपोर्ट करते हैं हम कहा ईडिबल ऑयल। तो अगर हमारा वीक होती है करेंसी तो क्या होगी, जो इम्पोर्ट हो गया दोस्तों ईडिबल ऑयल की प्राइसेस क्या हो गई, ये भी क्या हो गई, इंक्रीज हो गई। तो अल्टीमेटली जो फूड हो गया दोस्तों हमारा क्या हो गया, इसमें महंगाई बढ़ेगी, इन्फ्लेशन बढ़ेगी। तो ये हमें इसके नेगेटिव इम्पैक्ट भी देखने को मिलते हैं।
ये दोस्तों आप याद रखिए इफेक्ट कि हम ज़्यादातर जो ऑयल अगर हम देखें कितना टू थर्ड जो रिक्वायरमेंट है डोमेस्टिक ऑयल की, हम क्या करते हैं, बाहर से ख़रीदते हैं दोस्तों, यानी इंपोर्ट करते हैं। तो ये बहुत ही ख़तरे की घंटी है। अगर रुपए की वैल्यू कम होती है दोस्तों तो हमें ज़्यादा पैसे खर्च करने होंगे और ख़रीदने के लिए तेल, और साथ ही क्या होगा इससे जो फिर जो होगा मार्केट में भी प्राइसेस क्या हो जाएंगे, राइज हो जाएंगे इसके तेल के। तो ये हमें देखने को मिलते हैं इसके नेगेटिव इम्पैक्ट्स। और रीज़न की बात करें, आखिर इसके पीछे के कारण क्या रहते हैं कि क्यों रुपए के प्राइसेस लगातार गिरते हैं, डेप्रिसिएट होते हैं, तो इसके पीछे के कारण क्या होते हैं। तो पहला कारण सेल ऑफ इक्विटी। इसका मतलब क्या है दोस्तों, सेल ऑफ इक्विटी अगर हम देखें global equity market, equity market को आप समझ सकते हैं जो स्टॉक मार्केट होते हैं, लगातार अगर स्टॉक की वैल्यू क्या होती है और सेल ऑफ देखने को मिले दोस्तों, तो इससे क्या होता है, hike interest rate by the US federal, और साथ ही यूएस का जो फेडरल रिजर्व है दोस्तों, वहाँ का सेंट्रल बैंक है, ये अगर क्या कर दे इंटरेस्ट रेट को हाई कर दे, तब भी हमें देखने को मिलता है क्या, और जो कारण है दोस्तों डेप्रिशिएट होता है रुपी। बेसिकली इसका पीछे का कारण क्या होता है, इसका पीछे का कारण ये होता है दोस्तों, यूएस ने इंटरेस्ट रेट हाई कर दिए तो क्या होता है, जो इंडियन मार्केट में जो फॉरेन जो है दोस्तों इन्वेस्टमेंट है वो निकलना स्टार्ट हो जाता है, सेल ऑफ देखने को मिलता है। और यहाँ से जो पैसा है दोस्तों वो बाहर क्यों, जब उनकी गवर्नमेंट ज़्यादा इंटरेस्ट दे रही तो वो बाहर मार्केट में क्या है इन्वेस्ट करना पसंद नहीं करते इन्वेस्टर। तो जब इंटरेस्ट रेट हाई होते हैं तो मार्केट से क्या है पैसे न करके सीधे यूएस में जाने लगते हैं। तो ये देखने को मिला। और साथ ही वार इन यूरोप दोस्तों देखने को मिल रही है। और साथ ही अगर हम देखें growth concern in China due to COVID nineteen, तो इससे हमारा क्या हो रहा है दोस्तों, रुपए की वैल्यू कम हो रही। तो ये तो हमने जाना सेल ऑफ द इक्विटी. अब आउटफ्लो ऑफ डॉलर, इसका मतलब क्या है, आप सभी को पता है दोस्तों कि हम बहुत ज़्यादा क्रूड ऑयल प्राइसेस पे करते हैं, यानी बाहर से बहुत जो एनर्जी की नीड है फुलफिल करने के लिए हम क्रूड ऑयल प्राइसेस खरीदते हैं। अगर क्रूड ऑयल के प्राइसेस हाइक हो जाते हैं तो इससे भी हमें क्या है, जो बहुत सारा पैसा हम डॉलर में ही परचेस करते हैं दोस्तों क्रूड ऑयल को, तो इससे हमारा जो फ्लो है दोस्तों अगर देखें डॉलर का बढ़ जाता है दोस्तों, क्योंकि हम हमें ज़्यादा डॉलर पे करने होंगे क्रूड ऑयल को परचेस करने के लिए। साथ ही अब इसके लिए क्या करना होगा, जो टाइटनिंग मॉनेटरी पॉलिसी अगर हम देखें, step taken by RBI to tightening, tightening माने कड़ी, यानी अब क्या होगा दोस्तों, जो इन्फ्लेशन को कर्ब करने के लिए क्या करेगा आरबीआई, इंटरेस्ट रेट को बढ़ा देगा, तो इसे बोलते हैं टाइटनिंग मॉनेटरी पॉलिसी। तो इसको काउंटर करने के लिए इन्फ्लेशन को क्या हो, तो इससे भी क्या होता है, हमारे रुपए की वैल्यू क्या होती है दोस्तों, डेप्रिशिएट होती है दोस्तों। तो ये तो हमने कॉज जान लिए। अब दोस्तों इसके इम्पैक्ट क्या होंगे पूरी हमारी अर्थव्यवस्था पर, इकोनॉमी पर, तो इसके इम्पैक्ट की बात करें तो करेंसी अकाउंट, करंट अकाउंट डेफिसिट, यानी हमारा जो सी ए डी हो गया दोस्तों, कैड हो गया दोस्तों, ये भी हमारा बढ़ना स्टार्ट हो जाता है, वाइडनिंग हो जाता है। और साथ ही हमारे जो फॉरेक्स जो रिजर्व हो गया दोस्तों, ये भी क्या हो जाता है, कम होना स्टार्ट हो जाता है जब हमारा रुपये की वैल्यू कम होती है। यानी करंट अकाउंट डेफिसिट बढ़ेगा और साथ ही जो फॉरेक्स हमारा रिजर्व हो गया दोस्तों, ये क्या होगा, ये घटना स्टार्ट हो जाएगा। और साथ ही जो higher landing price crude oil, crude oil अगर हम देखें जो क्रूशियल इम्पोर्ट है हमारे इकोनॉमी के लिए ज़रूरी भी है, तो इससे भी क्या होगा, कॉस्ट जो फॉर इन्फ्लेशन है ये देखने को मिलेगी। क्यों? क्योंकि अगर हम देखें कि हमारे जो रिफाइनरीज हो गए उनके लिए रॉ मटेरियल है क्रूड ऑयल, अगर क्रूड ऑयल के प्राइसेस बढ़ेंगे तो अल्टीमेटली तेल के प्राइसेस भी बढ़ेंगे, तो ओवरऑल जो इकोनॉमी अगर हम देखें तो प्राइसेस इंक्रीज होंगे, इन्फ्लेशन इन्फ्लेशन इंक्रीज होगी, तो इससे क्या होगा, कॉस्ट ऑफ वेज हो गई, रॉ मटेरियल हो गए, इन सभी के प्राइसेस भी इंक्रीज होंगे, तो अल्टीमेटली इन्फ्लेशन इंक्रीज होनी स्टार्ट हो जाएगी पूरी इकोनॉमी में। और साथ ही companies may not allow to full pass a burden of high cost, यानी मान के चलिए अगर ज़्यादा दोस्तों कंपनी को कॉस्ट हो रही है कोई भी प्रोडक्ट बनाने में, ठीक है, तो क्या करेगी कंपनी, धीरे धीरे क्या करेगी, छटनी स्टार्ट कर देगी दोस्तों। तो ये देखने को मिलता है दोस्तों। साथ ही जो अफेक्ट करती है गवर्नमेंट का जो डिविडेंड अर्निंग हो गई ये भी, और जो फिस्कल डेफिसिट हो गया दोस्तों ये भी बढ़ता है। अगर हम देखें अगर फिस्कल डेफिसिट क्यों बढ़ता है, क्योंकि ज़्यादातर चीज़ें हम बाहर से ख़रीदते हैं तो वो पे करनी होती है हमें डॉलर में, और साथ ही क्या है उतनी हमारे अब अर्निंग होती नहीं, तो क्या होता है धीरे धीरे डेफिसिट होता रहता है, तो ये भी क्या है और वाइडनिंग होना स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि ज़्यादा पैसे हम खर्च करने लगते हैं। तो I hope दोस्तों आप समझ चुके होंगे। अब दोस्तों इसके सजेशंस में आपको बताना है कि आप इसमें सजेशन में क्या लिख सकते हैं, कैसे आप इसको कर्व कर सकते हैं दोस्तों। आपको इसको सोचना है और इसका आंसर लिखने की आपको कोशिश करनी है। कुछ मैं आपको बता देता हूँ कि क्या कर सकती है दोस्तों सजेशन में। सजेशन में अगर हम बात करें दोस्तों तो यही कर सकती है कि एक तो अगर इन्फ्लेशन को भी कर्व करना होता है आरबीआई को, तो वो तो इंटरेस्ट रेट तो बढ़ाएगी दोस्तों, तभी क्या होगी दोस्तों इन्फ्लेशन को हम कर्व कर पाएंगे। लेकिन इंटरेस्ट रेट को इतना भी नहीं हम बढ़ाएंगे कि ग्रोथ भी उससे रुक जाए दोस्तों। तो ग्रोथ भी देखनी है, महंगाई भी देखनी है और इन दोनों का बैलेंस भी बनाना है दोस्तों आरबीआई को। तो ये सारी सिचुएशन उसे हैंडल करनी होती है दोस्तों। तो I hope इसको समझ चुके हैं। वहीं अगर हम देखें कि सिचुएशन कैसे सही हो सकती है, अगर दोस्तों यूक्रेन वॉर दोस्तों रुक जाती है तो कहीं ना कहीं इससे हमारे लिए फ़ायदा होगा दोस्तों, अगर ओवरऑल अगर देखें पूरे वर्ल्ड को दोस्तों। वहीं आते हैं हम लोग दोस्तों, जो मैंने आपको क्वेश्चन दिया था कि कौन सा ऐसा मेजर है दोस्तों जिसको जो इंडियन रूपी है दोस्तों, जो स्लाइड होता है दोस्तों, अप डाउन देखने को मिलता है, तो गवर्नमेंट या आरबीआई उसको नहीं लेती है दोस्तों। तो वहीं पहला ऑप्शन हम देखते हैं, curbing import to of non essential good to promoting export. तो दोस्तों ये हमेशा देखने को नहीं मिलता दोस्तों। अगर हम देखें ज़्यादातर जो चीज़ें हम जो इम्पोर्ट करते हैं उसमें हम क्रूड ऑयल वगैरह हो गए, ऑयल से रिलेटेड चीज़ें ही करते हैं। तो जो नॉन एसेंशियल चीज़ें होंगी दोस्तों उसको अगर हम क्या है कट भी कर देते हैं, फिर भी इससे हमारा जो रुपी है दोस्तों इसको ज़्यादा बेनिफिट नहीं मिलेगा। वहीं तो इसका यूज करती है दोस्तों। और साथ ही और क्या करती है दोस्तों, encouraging Indian borrowers to issue rupee to masala bond, तो ये भी दोस्तों मेजर लेती है government. Easing condition relative to external commercial borrowing, तो ये भी दोस्तों गवर्नमेंट मेजर लेती है दोस्तों। और साथ ही following the expansionary monetary policy दोस्तों, ये वाला जो ऑप्शन है दोस्तों इसको नहीं लेती है दोस्तों, यानी अगर ये लेंगे दोस्तों तो और ज़्यादा डेप्रिसिएशन देखने को मिलेगा दोस्तों। तो ऑप्शन डी इसका क्या है, राइट आंसर है। आई होप दोस्तों आपने एंजॉय किया होगा। आज दोस्तों ज़्यादातर आर्टिकल्स हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण नहीं थे और आज संडे भी है तो आज हमें Editorial Discussion देखने को नहीं मिलता है दोस्तों। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर नहीं किया दोस्तों तो कर लीजिए। इससे फ़ायदा क्या होगा, ज्वाइन करने से ग्रुप में आपको यहाँ पर पीडीएफ की लिंक मिलेगी और जितने भी मेरे लेक्चर्स हैं उसकी पीडीएफ भी आपको यहाँ फ्री मिलेगी। तो इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप ज्वाइन करिए और शेयर कीजिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे, ताकि जो फ्री एजुकेशन है, Saral Bharat Education का सपना, उसे हम पूरा कर पाएँ दोस्तों। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद।